हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम अपनी क्लास फिफ्थ का NCERT maths magic book page number 59 करेंगे। इस पे आपको एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। इसमें एक लड़की है ये, इसका नाम रजनी रामू है और ये रामू के पास कुछ वेजिटेबल्स हैं। इसको इसे अपने फ्रेंड्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है और इसने ऊपर स्टेटमेंट में दिया हुआ है कि किस फ्रेंड को कितना पार्ट इसका दिया गया है। तो अब हमें सोल्व करना है इस क्वेश्चन को। जैसे स्टेटमेंट में लिखा हुआ है कि he gave Abu Bakir one by fifth of this tomatoes and one by three of potatoes कि उसने अबू बाकिर को one by fifth of tomato दिया है और one by three of potato दिया है। तो हमें अबू बाकिर का शेयर निकालना है तो उसके लिए हम कैसे निकालेंगे? तो हम one by fifth of tomato निकालेंगे। One by fifth, one by five लेकिन हमें इसके लिए पता होना चाहिए हमारे पास टोटल टमाटो कितने हैं। तो काउंट कीजिए फाइव, टेन, फिफ्टीन और ये फाइव ट्वेंटी। हमारे पास टोटल ट्वेंटी टमाटोज़ हैं तो ट्वेंटी टमाटोज़ का वन बाई फिफ्थ निकाला, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ये आपका आ गया फोर वन ज़ा फोर, फोर बाय वन, मतलब अबू बाकिर को वो फोर टमाटो देंगी। उसके बाद उसने उसको कुछ पोटैटो भी दिए हैं, one by three of potato, तो वन बाय थर्ड निकालेंगे हम, one by third of potato. लेकिन इसके लिए हमें पहले काउंट करना पड़ेगा कि हमारे पास टोटल पोटैटो कितने हैं। तो हम पहले काउंट करते हैं, two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen. Total हमारे पास एटीन पोटैटोज हैं और एटीन में से उसने उसको वन बाय थर्ड दिया है, तो one by three multiply by eighteen और इसको सोल्व करेंगे, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स बाय वन, मतलब अब एटीन पोटैटोज में से वो सिक्स पोटैटोज अबू बाकिर को देंगी। ये अबू बाकिर का हिस्सा था। हमने टमाटो भी निकाल लिए, पोटैटो भी निकाल लिए। टमाटो आए हैं फोर और पोटैटो आए हैं सिक्स। अब हम आगे स्टेटमेंट पढ़ते हैं, आगे क्या दिया हुआ है। आगे दिया हुआ है Srija got two by two by five of the tomatoes and three by six of the potatoes. उसकी कोई दूसरी फ्रेंड है श्रीजा, श्रीजा को उसने two by fifth of tomatoes, two by two by fifth tomato दिया है। तो हम टमाटो का टू बाई फिफ्थ निकालेंगे। हमें पता है टोटल टमाटो है ट्वेंटी, तो two by five multiply by twenty, five one ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। तो अब मल्टीप्लाई करते हैं न्यूमरेटर की, फोर टू ज़ा एट और डिनोमिनेटर में है वन, मतलब वो एट टमाटो जो है अपने फ्रेंड श्रीजा को देगी। लेकिन उसके साथ ही उसने बोला है कि उसे three by six of potatoes भी देने हैं। तो पोटैटोज़ का थ्री बाई सिक्स निकालते हैं, three by six of potatoes. Potatoes कितने थे? पोटैटोज़ थे एटीन, तो सिक्स वन ज़ा सिक्स और सिक्स थ्री ज़ा एटीन। तो ये आया three multiply by three, three three ज़ा नाइन बाय वन, मतलब वो नाइन पोटैटोज़ अपनी फ्रेंड सरीजा को देगी। तो हमने सरीजा का शेयर भी निकाल लिया है, सरीजा को eight tomatoes and nine potatoes देंगी। आगे स्टेटमेंट पढ़ते हैं, Nancy got the rest of these vegetables. और जो उसकी थर्ड फ्रेंड है नैन्सी, उसको बाकी जितने टमाटो और पोटैटो उसने अपने फ्रेंड्स को दिए हैं उनमें से जितने शेष बच जाएँगे, जितने रिमे, रिमेन, रिमेन्स बच जाएँगे, वो अपने फ्रेंड नैन्सी को देगी वो। ठीक है, अब हमसे क्वेश्चन में पूछा है circle Abu Baker share in blue. जब अबू बाकेर है उसके शेयर को आपको ब्लू सर्कल करना है। तो हमने अभी निकाला था कि अबू बाकेर को फोर टमाटो मिले थे और सिक्स पोटैटो मिले थे, तो हम उसके हिस्से को सर्कल करते हैं फोर टमाटो। तो आप ये फोर टमाटो को आप ऐसे सर्कल करोगे तो ये फोर टमाटो उसको मिले हैं और मिले हैं सिक्स पोटैटो। तो इस सिक्स पोटैटो को हमने सर्कल कर दिया है। ठीक है, नेक्स्ट आगे पूछा है उसने circle Srija share in yellow. जो सरीजा उसकी फ्रेंड थी उसको जितने टमाटो पोटैटो मिले हैं उसको आपको येलो सर्कल करना है। तो अभी हम येलो सर्कल करते हैं, येलो। तो हमने देखा था कि सरीजा को मिले थे एट टमाटो, तो एट टमाटो हम लेते हैं टू फोर सिक्स एट, ये वाले, ये वाले एट टमाटो सरीजा को मिल गए हैं एंड नाइन पोटैटोज थे उसके, तो नाइन पोटैटोज हमें दिख रहे हैं फाइव और ये फोर, ये हमने नाइन पोटैटोज को येलो सर्कल कर दिया है। ठीक है, अब नेक्स्ट आगे इसने क्वेश्चन में क्या पूछा है, तो नीचे आएँगे, नीचे पूछा है how many potatoes and tomatoes did Nancy get. जो उसकी थर्ड फ्रेंड थी नैन्सी, उसको कितने टमाटो और पोटैटो मिले होंगे। तो हमें सबसे पहले ये निकालना पड़ेगा कि उसने कितने टमाटो और पोटैटो अपने बाकी के दो फ्रेंड अबू बाकिर और सरीजा में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं। तो हम देखते हैं टमाटो, उसने फोर टमाटो अबू बाकिर को दिए थे और एट टमाटो सरीजा को दिए थे। Four, four tomato plus eight tomato Srija वाले, तो ये टोटल हो गया ट्वेल्व। ट्वेल्व टमाटोज वो डिस्ट्रीब्यूट कर चुकी थी। तो हमारे पास टोटल टमाटो थे ट्वेंटी। ट्वेंटी में से कितने बचे, twenty minus twelve, twenty minus twelve आया एट, और वो एट टमाटो जो हैं वो नैन्सी को मिलेंगे। उसके बाद पोटैटो की बारी आई है, तो उसने सिक्स पोटैटोज दिए थे सिक्स पोटैटोज उसने दिए थे, इसको अबू बाकिर को दिए थे। एक मिनट रुकिए। सिक्स पोटैटोज उसने अबू बाकिर को दिए थे, प्लस नाइन पोटैटोज उसने सरीजा को दिए थे। तो nine plus six fifteen fifteen potatoes वो डिस्ट्रीब्यूट कर चुकी है। अब उसके पास कितने बचे? टोटल हमारे पास एटीन पोटैटोज थे। Eighteen minus fifteen is equal to three. तो अब उसके पास थ्री पोटैटो बचे हैं जो वो नैन्सी को देगी। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियोज़ आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और इस वीडियोज़ को अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके। Okay, thank you.